अब दूसरे कंडीशन पर हमने पहला एग्जांपल लास्ट वीडियो में देखा, सेकंड एग्जांपल देते हैं a to infinity one one minus e की power minus x upon x cos x d x. तो इसमें यदि क्योंकि ये दो फंक्शन का मल्टीपल है एफ एक्स और जी एक्स, तो सबसे पहले इसमें एक फंक्शन एफ एक्स मानेंगे, उसे limit x tend to infinity पे चेक करेंगे, यदि वो जीरो पे चला जाए और एक फंक्शन जी एक्स माने और वो बाउंडेड हो जाए तो ये हमारा पूरा फंक्शन क्या होगा, कन्वर्जेंट कर जाएगा अकॉर्डिंग टू Dirichlet टेस्ट। तो हम जैसे क्या करेंगे, एफ एक्स सबसे पहले सपोज हमारा कोस साइन सारे फंक्शन क्या होते हैं, बाउंडेड होते हैं दोनों, तो हमारे डायरेक्ट हमें पता है कोस एक्स यहाँ से बाउंडेड दिख रहा है, तो हम जी एक्स को कोस एक्स मान लेंगे क्योंकि जी एक्स को बाउंडेड दिखाना है। अब बात करते हैं एफ एक्स, एफ एक्स को तो बचा हुआ फंक्शन हमारा एफ एक्स हो जाएगा, तो यानी कि वन माइनस ई की power minus x upon x क्या हो गया हमारा एफ एक्स हो गया। अब हम क्या करेंगे, limit x tend to infinity पे इसकी वैल्यू निकाल लेंगे एफ एक्स की, यदि वो जीरो चली गई तो पहली कंडीशन फुलफिल हो जाएगी, तो वन माइनस ई की power minus infinity upon infinity हो जाएगा, और वन अपॉन इन्फिनिटी क्या हो जाता है जीरो, जीरो की मल्टीप्लाई किसी के साथ भी करो वो जीरो आ जाता है, और ई की पावर माइनस इन्फिनिटी वैसे भी क्या होता है जीरो होता है, तो वन इंटू जीरो जीरो आ गया, यानी कि फर्स्ट कंडीशन फुलफिल हो गई, f x x tend to infinity पे जीरो पे जा रहा है। अब बात करनी है जी एक्स की, जी एक्स हमारा क्या होना चाहिए इस इंटरवल में ए टू एक्स में बाउंडेड, तो कोस एक्स की हम इंटीग्रेशन करेंगे साइन एक्स आएगा, upper limit minus lower limit लगाएंगे यानी कि sine x minus sine A. अब साइन की वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है वन, तो इसकी वैल्यू भी वन, इसकी वैल्यू भी वन, तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या आ जाएगी टू, यानी कि ये टू के बीच में हमारी इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी टू, क्योंकि इसकी मैक्सिमम वैल्यू टू आ रही है तो इससे ऊपर नहीं जाएगा, यानी कि फंक्शन क्या हो गया बाउंडेड हो गया। अब क्योंकि हमारा फंक्शन बाउंडेड भी हो गया जी एक्स, और एफ एक्स हमारा limit x tend to zero पर एक्स टेंड टू इन्फिनिटी पर जीरो पर जा रहा है, तो इसका मतलब ये पूरा फंक्शन जो दो फंक्शन का मल्टीपल है ये पूरा फंक्शन हमारा क्या हो जाएगा कन्वर्जेंट हो जाएगा। तो गिवन क्वेश्चन हमारा कन्वर्जेंट हो गया।